नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं धनु राशि वाले जातकों के लिए 17 फरवरी से लेकर 23 फरवरी 2021 तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में किस प्रकार से आपके लिए दुर्घटना के योग बन रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, इन तमाम चीज़ों के बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। तो देखिए दोस्तों, दिन की शुरुआत जो होगी वह माघ मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि से रहने वाली है और अंत माघ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि से रहने वाली है। चंद्रमा मेष राशि, वृषभ और मिथुन राशि में गोचर करेंगे, यानी कि धनु राशि वाले जातकों आपके पंचम भाव, छठा भाव और सप्तम भाव पे चंद्रमा सक्रिय रहेंगे। और दोस्तों यहाँ पर सूर्यदेव की बात करें तो कुंभ राशि में गोचर करेंगे और यहाँ पर गुरुदेव यानी बृहस्पति मकर राशि में शनिदेव के साथ नीच भंग राजयोग बना रहे हैं। शनिदेव स्वयं मकर राशि में रहेंगे और वृषभ राशि में राहु और केतु वृश्चिक राशि में भ्रमण करेंगे। तो दोस्तों, इन तमाम ग्रहों की सटीक विश्लेषण करके और हम आपके लिए बताने जा रहे हैं कि आपके लिए यह पूरा सात दिन आपके व्यापार, बिजनेस, कारोबार, हेल्थ यानी स्वास्थ्य कैसा रहेगा, दाम्पत्य जीवन, पारिवारिक जीवन, आपकी लव लाइफ कैसे रहेगी, इन सात दिनों में आपको धन का लाभ होगा या धन की हानि होगी, इन सब के बारे में हम विस्तार से इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, धनु राशि के जातकों, सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके स्वास्थ्य के बारे में। तो देखिए, इस सप्ताह में आपको स्किन और गले से जुड़ी समस्या हो सकती है। चेहरे से जुड़ी समस्याओं से बचने के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीने की आवश्यकता होगी। नियमित रूप से योगाभ्यास करें और कोई भी दवा लगाने से पहले उसके बारे में अच्छी तरह से जान लें। वहीं गले से जुड़ी समस्याओं से यानी अगर आपको ज़्यादा परेशानी है तो योगाभ्यास जरूर करें और नियमित रूप से आपको डॉक्टरी सलाह लेने की आवश्यकता रहेगी। और अगर आप खेलकूद करते हैं धनु राशि के जातकों, तो खेलकूद से बचाव के लिए पहने जाने वाली हर सामान को पहने। अगर आप रनिंग करते हैं या फिर वाहन का प्रयोग करते हैं तो आप सावधानी पूर्वक सावधानी पूर्वक करें, क्योंकि आपको कहीं चोट चपेट लगने अथवा दुर्घटना होने की संभावना बनी हुई है। आपको अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखने की जरूरत होगी। आप जो है किसी के एहसान का बदला उतारने के लिए पहला कदम उठाएँगे। यह कदम मानसिक, वित्तीय व आध्यात्मिक हो सकता है, लेकिन इसका अर्थ यह नहीं है कि आप अपने सारे एहसान उतार पाएँगे। लेकिन धनु राशि के जातकों, आपको यह संतुष्ट जरूर होगी कि आप ऐसा करने की दिशा में कदम तो उठा रहे हैं। इससे आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। शाम का समय कई सुनहरे मौके और चुनौतियों से भरा रह सकता है, लेकिन आध्यात्मिक प्रकार की जो यानी कि एक्सरसाइज जैसे कि योग, ध्यान और सूर्योदय से पहले से आपको इन सभी चीज़ों को अपने सेहत का ध्यान देने की आवश्यकता होगी। और अगर किसी प्रकार की कोई बाधा है तो आप इन बाधाओं से पार पा सकते हैं। अगर कोई तकलीफ बढ़ती है या दिखाई दे तो उसके प्रति लापरवाही ना करें। धनुराशि के जातकों, सेहत का विशेष रूप से ध्यान रखें, क्योंकि एक तो दुर्घटना के योग है तो गाड़ी वाहन चलाते समय भी आपको सावधानी पूर्वक चलने की आवश्यकता होगी, क्योंकि दुर्घटना योग बनने के कारण आपको बाहर अगर घूमते फिरते हैं, रनिंग करते हैं या कहीं आप ड्राइविंग करते हैं या किसी के साथ जा रहे हैं तो आपको चोट चपेट लगने इत्यादि से बचने की संभावना होगी। और आप देख कर चलें, चिकित्सक सलाह यानी कि समय समय पर जरूर लें। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले बस आपसे एक छोटा सा विनम्र निवेदन है धनु राशि के जातकों कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, साथ ही बेल आइकन की जो बटन है उसे भी दबा दीजिए और हमारे वीडियो को एक लाइक और एक शेयर जरूर आपके द्वारा बनता है। तो मेरे प्रिय दोस्तों, धनु राशि के जातकों, आप सपोर्ट जरूर करिए, क्योंकि आपके सपोर्ट से हम अगली वीडियो आप तक पहुंचाने में सक्षम रहेंगे। अब चलिए बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ और पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा इन सात दिनों में, यानी 17 फरवरी से लेकर 23 फरवरी तक का आपका लव लाइफ और पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा। तो धनु राशि के जातकों, सिंगल लोगों की बात की जाए तो किसी दोस्त की मदद से प्रेमी मिल सकता है। वहीं शादीशुदा लोगों की बात की जाए तो जिंदगी में घर का जो माहौल है खुशियों से भरा रहेगा। अपने बच्चों का चेहरा देखकर, उसकी मुस्कुराहट को देखकर आप अपनी सारी तकलीफों को भूल सकते हैं। अगर आप लंबे समय से प्रेम संबंध में हैं तो ये सप्ताह अपने पार्टनर के साथ किसी बात को लेकर तकरार हो सकती है। यह बात ज़्यादा भयानक ना ले, इसलिए आप आपने आपने जो गुस्सा है उस गुस्से पर काबू करना होगा और परिस्थितियों के हिसाब से व्यवहार करना होगा। वहीं अपने प्रेमी या प्रेमी क्या के भाई बहनों के वजह से धनु राशि के जातकों को कुछ जातक परेशान व विवाद हो सकता है। यदि आप प्रेम जीवन में यानी बंधे हैं या अच्छा फल पाना चाहते हैं तो अपने साथी को पूरा सम्मान दें और उनके साथ यानी घूमने फिरने का वक्त यानी निकालें और उनके साथ वक्त बिताएं। आपको पारिवारिक जीवन में बहुत यानी संभल के चलने की जरूरत होगी। अपने गुस्से को काबू रखें। घर के वरिष्ठ लोगों के साथ बात करते समय वाणी पर ध्यान दें। आपके परिवार के लोगों के बीच कलह होने की संभावना ऐसे समय में यानी कि अगर आप बनती है तो आपको यहाँ पर ध्यान देने की आवश्यकता होगी और यह कलह आपके द्वारा या आपके वाणी के द्वारा भी बन सकती है। हो सकता है आपकी वाणी किसी को अप्रिय लग जाए, इसलिए घर की शांति बनाए रखने के लिए आपको आगे कदम बढ़ाने की आवश्यकता होगी और संभल के चलने की आवश्यकता होगी। इस राशि के जातक अपना घर बेचकर कोई नया घर खरीदने के बारे में विचार बना सकते हैं। हालांकि नए वाहन का भी सुख प्राप्त हो सकता है। हालांकि यह फैसला लेने से पहले आपको घर के सभी सदस्यों की राय अवश्य लेनी चाहिए। और दोस्तों, आप घर के लोगों की राय लिए बिना इस तरह के बड़े फैसले लेंगे तो आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसके साथ धनुराशि के जातकों को घर के किसी सदस्य की तबीयत खराब होने के कारण आप मानसिक परेशानी में भी पड़ सकते हैं। आपको ज़्यादा सोचने से ज़्यादा उनका ख्याल रखना चाहिए। अगर आप घर से दूर रहते हैं तो आपको अपने परिवार वालों से मुलाकात करने का मौका मिल सकता है। उनसे मुलाकात करके आप काफ़ी सुकून भरा महसूस करेंगे। वहीं जो लोग बाहर रहते हैं उनको अपने घर की याद सता सकती है। वो घर के सदस्यों से फ़ोन पर भी ज़्यादा से ज़्यादा बात कर सकते हैं। कुल मिला के देखा जाए तो धनु राशि के जातकों के लिए यह जो सप्ताह रहेगा 17 फरवरी से लेकर 23 फरवरी तक का बहुत ही अच्छा रहेगा। आपकी लव लाइफ को यानी बात की जाए कि लव लाइफ कैसी रहेगी तो देखिए, बिना किसी बात के उलझ रहे हैं अपने लव पार्टनर से, तो इसका कारण यह है कि आप उनके अप, यानी अपने सामने देखने और स्वीकार करने से कतराते हैं। आपको खुले दिमाग से स्पष्ट मूल्यांकन करके और उसी के अनुसार सही रास्ते चुनने की आवश्यकता है।
आपको यह देखना होगा कि इस रास्ते पर चलकर आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे। अब बात करते हैं मित्रों, आपका कारोबार, व्यापार, बिजनेस और करियर, यानी कि इन सात दिनों में आपका धन का लाभ होगा अथवा धन की हानि होगी, कैरियर कैसा रहेगा। तो दोस्तों, धन से जुड़ी समस्याओं को दूर करने के लिए आप कोई नया तरकीब बना यानी कि लगा सकते हैं। ऐसा भी संभव है कि आपकी तरकीब काम कर जाए और आप धन कमाएं। नौकरी पेशा वाले लोगों की बात की जाए तो सैलरी में इजाफा होने की संभावना बन रही है। अगर आपके घर में कोई प्रोग्राम होने वाली है तो तो यहाँ पर निश्चित तौर पे आप अच्छा खासा धन खर्च करने की उम्मीद बनी हुई है। इस राशि के लोगों को रिस्क उठाकर पैसा कमाने से बचना चाहिए और अगर आप ऐसा करते हैं जैसे कि लॉटरी, सट्टा, शेयर मार्केट में बिल्कुल पैसा ना लगाएं, आपका नुकसान हो सकता है। इन क्षेत्रों में विपरीत परिस्थितियों से बचने के लिए धैर्य बनाकर रखिए और जो काम आप कर रहे हैं उसे अच्छी तरह से करिए, आपको मुनाफा जरूर मिलेगा। याद रखिए दोस्तों, जीवन में अन्य चीज़ों की तरह पैसा भी बिना मेहनत के नहीं मिलता, इसलिए मेहनत करने के लिए तैयार रहें। आपकी आर्थिक उन्नति अवश्य होगी और आपके आर्थिक हालात कुछ ज़्यादा ही खराब हैं तो आप अपने किसी विश्वास पात्र रिश्तेदार से आर्थिक मदद मांग सकते हैं। आपको विभिन्न यानी कि भूमिकाओं का क्रियान्वित करना पड़ सकता है धनुराशि के जातकों, इसलिए दोस्तों से मदद लेने से संकोच मत कीजिए, वो सफलता के रास्ते पर एक मौका जरूर दे सकते हैं। छात्रों के लिए एक अच्छा दिन हो सकता है और उन्हें एक प्रतिष्ठित संस्थान में डिप्लोमा या फिर डिग्री प्राप्त हो सकती है। इन स्थितियों की वजह से उच्च भुगतान नौकरी में अवसर प्राप्त हो सकते हैं। अब आइए बात कर लेते हैं मेरा क्या मोटिवेशनल शब्द है, लेकिन उससे पहले बात कर लें कि आपके यानी कि पारिवारिक जीवन के और बारे में। तो पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा, करियर व्यवसाय में अच्छे खासे धन लाभ होगा, दाम्पत्य जीवन में मधुरता के साथ साथ कुछ विवाद की स्थिति बढ़ सकती है। आप अपने दाम्पत्य जीवन में सुधार लाने के लिए कुछ न कुछ जरूर करने की कोशिश करें, कुछ अच्छे बोले, कुछ अच्छे उनके साथ व्यवहार करें ताकि आपको और ज़्यादा बेहतर हो। तो दोस्तों दो, तो दोस्तों मेरा क्या मोटिवेशनल शब्द रहेगा इस सप्ताह, दोस्तों समझने का प्रयास जरूर कीजिए। दोस्तों आंसू ना होते तो आंखें इतनी खूबसूरत ना होती, दर्द ना होता तो खुशी की कीमत ना होती, अगर मिल जाता सब कुछ केवल चाहने से तो दुनिया में ऊपर वाले की ज़रूरत ना होती। बिल्कुल मेरे प्रिय दोस्तों, धनु राशि के जातकों, आप लोग जो हैं कर्म पर भरोसा करें, विश्वास करें और कर्म पर भरोसा रखें, और जो लोग कर्म करते हैं उन्हें अच्छे फलों की प्राप्ति होती है। कहते हैं ना कि भगवान उसी की मदद करता है जो अपनी मदद स्वयं करता है। तो दोस्तों अपने कर्तव्यों का निर्वाह जरूर करें। तो दोस्तों अब बात करते हैं उपाय के बारे में। तो देखिए, मंगलवार के दिन सुंदरकांड का पाठ करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें और कबूतरों को आप चने की दाल खिलाएं। ज़्यादा से ज़्यादा गरीब निर्धन को वस्त्र का दान करें, अन्न का दान करें और गुड़ और तिल का भी दान कर सकते हैं, तो आपके लिए बहुत लाभदायक रहेगा। तो दोस्तों ये था धनु राशि वाले जातकों के लिए साप्ताहिक राशिफल 17 फरवरी से लेकर 23 फरवरी तक का राशिफल। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय शनिदेव अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और उसे शेयर करिए। जय शनिदेव।